आप देख सकते हैं ये जो हमारा साइड में एक Drawing है, ये Electrical symbol है। तो Electrical symbol आपको मालूम होना चाहिए, ये जो हमारा सिंबल है ये किस चीज़ का सिंबल है। तो इस वीडियो में आपको पूरा सीखने को मिलेगा इस सिंबल के बारे में। ये सिंबल देख के आप पहचान सकते हैं कि ये जो सिंबल है वो किस चीज़ का है। साथ में आपको इसका फोटो भी दिखा देंगे, इससे आपको समझने में ज़्यादा ईजी होगा। तो चलिए वीडियो को, आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
अगर शुरू करते
इसी तरीके का Electrical video देखने के लिए जल्द से
देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ये सिंबल के बारे में बताएंगे। और इसमें एलिवेशन सिंबल ये क्या है और ये रिमार्क है और स्टैंडर्ड हाइट, स्टैंडर्ड हाइट है हमारा। और इधर भी हाइट के बारे में फर्नीचर हाइट, तो बारी बारी से सबके बारे में आपको बताते हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखें, स्किप ना करें, तभी आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले ये यहाँ पर देख सकते हैं सीरियल नंबर इधर लिखा हुआ है और इधर है प्लान सिंबल और ये एलिवेशन सिंबल और इधर रिमार्चर हाइट। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये जो सिंबल है हमारा ये वाला, ये सिंगल सॉकेट का होता है। तो सिंगल सॉकेट किस तरीके का होता है वो आपको साइड में फोटो मैं दिखाने का कोशिश करूंगा, जितना हो सकेगा वो सबका फोटो दिखाते जाएंगे, तो इससे आपको समझने में इजी होगा। ये जो है सिंबल ये Drawing में होता है, पूरा Drawing का भी वीडियो बना हुआ सब डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा उसका लिंक। और ये देख सकते हैं ये सिंगल सॉकेट कुछ इस तरीके का होता है। और यहाँ पर रिमार्क में देख सकते हैं लिखा होता है सिंगल सॉकेट आउटलेट एनपी और ईपी। एनपी ईपी क्या होता है ये भी आपको बताएंगे। और यह देख सकते हैं 450 mm, मतलब ये 450 mm इसका स्टैंडर्ड हाइट यहाँ पर है। और इधर भी देख सकते हैं लिखा 450 mm और 1150 mm इस तरीके से कुछ लिखा हुआ है। तो मेन जो इसका हाइट है, हाइट ये है 450 mm। और इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर ये 450 mm क्या रहेगा ये भी आपको क्लियर कर दे। जो सॉकेट होता है उसका सेंटर होता है 450 mm नीचे से, जो हमारा फाइनल फ्लोर होता है उससे होता है। और ये जो है टी लिखा हुआ है इस तरीके से, अगर टी लिखा हुआ है और उसका कुछ फोटो इस तरीके का होगा, इधर देख सकते हैं इस तरह से फोटो भी दिखाया गया है। तो टी का मतलब होता है, यहाँ पर देख सकते हैं, आपको तो ऐसे समझ में नहीं आएगा तो इसके लिए यहाँ पर इसका पूरा नाम लिखा हुआ है। ये क्या है, टेम्परेचर कंट्रोल। और इसका जो हाइट रहेगा, ये जो टेम्परेचर कंट्रोल होता है ये एसी के लिए लगता है, इसको कम या ज्यादा करने के लिए, टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए। और इसका जो हाइट देख सकते हैं 1220 mm इसका हाइट रहेगा। आपको फिर से एक बार बता दें, जो हाइट बता रहे हैं आपको ये सब सेंटर है। और ये जो हमारा है इस तरीके का है, नंबर 3 पे ये स्विच का होता है, ये इस तरीके से स्विच का यहाँ पे फोटो बना हुआ है एलिवेशन सिंबल में। और यहाँ पे लिखा हुआ है वन वे स्विच एनपीईपी, ये ईपी एनपी के बारे में आपको बताएंगे। और ये 1220 mm हमारा इसका हाइट इसका भी रहेगा। इसके बाद फोर्थ नंबर पे आता है इस तरीके का सिंबल अगर बना हुआ आपको दिखे तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर एक सिंगल सॉकेट और दो डबल डबल सॉकेट रहेगा। तो टोटल सॉकेट हमारा 5 हो गया। और इसके साथ एक डाटा का है, डाटा का जो है वो डबल है। तो यहाँ पे लिखा हुआ वर्क स्टेशन डब्ल्यू एस इस तरीके से लिखा है। तो यहाँ पर देखते हैं 5 पीस के बारे में यहाँ बताया जा रहा है। और इसका जो कितने एम्पियर का इसका सॉकेट है, तो यहाँ पे तेरह एम्पियर का सॉकेट है, वो भी सिंगल सॉकेट। यहाँ पे लिखता है सिंगल ही सॉकेट, लेकिन यहाँ पे दो डबल एक सिंगल होता है। यहाँ पे फोटो भी दिखाया जा रहा है, लिखा हुआ डबल डाटा आउटलेट। नीचे देख सकते हैं डबल डा-, नीचे डाटा आउटलेट सिंगल, यहाँ पे डबल, इस तरीके का है तो डबल रहेगा। और इसका चार सौ पचास एम एम इसका हाइट है। और इसके बाद इस तरीके का ये दो देख सकते हैं, ये दोनों है जो, ये दोनों सिंबल इस तरीके का आपको दिखे तो आप समझ सकते हैं इसका थोड़ा अलग है, इसका थोड़ा अलग है। तो डाटा आउटलेट ये सिंगल होता है और डाटा आउटलेट डबल होता है। तो डबल कुछ इस तरीके का होता है और सिंगल कुछ इस तरीके का होता है। दोनों का हाइट आप भी देख सकते हैं 450 एम एम हाइट है हमारा। इसके बाद आते हैं सेवन नंबर पे, तो सेवन नंबर पे बताया जा रहा है इस तरीके का आपको सिंबल दिखाया जा रहा है। तो इस सिंबल को देख के आप समझ सकते हैं, ऊपर जो आप देखे थे इसमें सिंगल लाइन ऊपर निकला था, इसमें डबल है तो वो सिंगल सॉकेट है। ये ऐसा आपको दिखे तो डबल सॉकेट, डबल सॉकेट कुछ इस तरीके का होता है, फोटो साइड में आपको दिखा होगा। और ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इसके बारे में पूरा, टू विन सॉकेट आउटलेट NPEP। और ये देख सकते हैं 450 एम एम इसका भी हाइट रहेगा। और बाकी एट नंबर और नाइन नंबर ये सब उतना जरूरी आपके लिए नहीं है, फिर भी आपको बता दें यहाँ पे इसका मतलब इस तरीके का सिंबल दिखता है तो आप समझ सकते हैं डोर कंट्रोल होता है, इसका हाइट के बारे में नहीं होता है। और यहाँ भी देख सकते हैं इस तरीके का आपको सिंबल दिखेगा तो आप समझ सकते हैं इलेक्ट्रिक डोर ओपनर। इसके बाद टेन नंबर पे जो हमारा आता है इस तरीके का सिंबल आपको दिखे तो देख सकते हैं उसका फोटो कुछ इस तरीके का है। ये इसको बोलते हैं कार्ड रीडर। ये डोर जो ओपन करने का होता है इसमें कार्ड रीडर लगा होता है, इसमें टच करके कार्ड को आप डोर को ओपन कर सकते हैं। इसका भी जो हाइट रहेगा ये 1200 एम एम रहेगा। सबसे नीचे जो हमारा है, सबसे नीचे आप देख सकते हैं, अ, सबसे नीचे ग्यारह नंबर पे है, इस तरीके का बना हुआ है। इसमें दो बड़ा और एक सिंगल सॉकेट है, पांच सॉकेट है, दो डाटा आउटलेट है। जो डाटा आउटलेट हमारा है वो दोनों डबल डबल है, क्योंकि देख सकते हैं इसका कुछ और इसका कुछ फोटो में अलग है। ये सिंगल वाला कुछ इस तरीके का रहता है और यहाँ डबल का देख सकते हैं ऐसा है, तो सेम डबल की तरह इधर भी दो है। तो यहाँ लिखा है floor box type A, floor में होता है फ्लोर बॉक्स टाइप ए, और इसमें पांच पीस ब-, बड़ा सॉकेट है, दो डबल वाला एक सिंगल वाला, टोटल पांच हो गया। ये भी हमारा तेरह एम्पियर का, अ, तेरह एम्पियर का सिंगल सॉकेट। और, और इसमें दो लिखा हमें, अ, टू पीस लिखा हुआ, टू पीस डाटा का है, अ, डबल डाटा आउटलेट। इसका भी जो हाइट यहाँ पे है 450 एम एम लिखा गया है, लेकिन ये फ्लोर बॉक्स है, यहाँ पे लिखा हुआ है देख सकते हैं फ्लोर बॉक्स टाइप ए, तो इसका हाइट से कोई ये नहीं है, फिर भी यहाँ पे हाइट मेंशन किया गया है, जो था आपको इसके बारे में पूरा बताएं। और ईपी और एनपी क्या होता है ये भी आपको बता दें। अगर आप वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके का Electrical वीडियो देखने के लिए गल्फ से रिलेटेड Electrical वीडियो मैं बनाते रहता हूँ।
इसमें आपका हेल्प होगा। तो इसके लिए आप वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप फॉलो कर सकते हैं। एनपी का मतलब होता है, आपको सीधे सीधे बता दें, नॉर्मल पावर जो हमारे घर पे आता है वो नॉर्मल पावर एनपी होता है। ईपी का मतलब होता है एसेशनल पावर। एसेशनल पावर का मतलब क्या होता है वो भी आपको बता दें। एक तरह से समझ लें कि आप जो घर पे इन्वर्टर, जो आपका लाइट जाने के बाद इन्वर्टर आप यूज करते हैं, तो उसी तरीके से इसका अलग पावर होता है, इसका अलग होता है। एनपी का मतलब नॉर्मल पावर, ईपी का मतलब एसेशनल पावर। इस तरीके से आप बता सकते हैं। इंटरव्यू में भी अगर आपसे पूछा जाए तो आप इस तरीके से बता सकते हैं। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके, थैंक यू. फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।